सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और प्रेस कीजिए इस बेल को ताकि आपको मिल सके हमारी वीडियो सबसे पहले।
नासा ने लंबे समय से अपने उपकरणों की क्षमता को आजमाया है, जो विशिष्ट विश्व आधारित उद्देश्यों को साकार करने के लिए डिजाइन किए गए हैं। नासा ने अपने उपग्रहों को मौसम, ज्वालामुखी विस्फोट की निगरानी के लिए ज़िका वायरस के संभावित प्रसार की जानकारी के लिए भी इस्तेमाल किया। और हाल ही में एक अंतरिक्ष यान ने पता लगाया कि पृथ्वी में मीथेन लीक हो रही है। अंतरिक्ष से ग्रीनहाउस गैसें को मापने की अपनी संभावित क्षमता की वजह से नासा के धरती पर अवलोकन एक ईओ एक पर स्थित हाइपरियन स्पेक्ट्रोमीटर महत्वपूर्ण माना गया है। मीथेन रिसाव अंतरिक्ष से नासा के उपकरणों में से एक के द्वारा पहले पाया गया था। नासा द्वारा एक प्रेस रिलीज में वैज्ञानिक डेविड थॉम्पसन ने कहा कि यह पहली बार है कि अंतरिक्ष से एक ही सुविधा से मीथेन का उत्सर्जन देखा जा रहा है। भविष्य के उपकरण उपग्रहों की कक्षाओं में अधिक संवेदनशीलता के साथ दुनिया भर के सबसे बड़े स्रोतों का सर्वेक्षण करके इस प्रश्न को सुलझाने में मदद कर सकते हैं, ताकि हम ग्रीनहाउस गैस उत्सर्जन में इस अज्ञात कारक को बेहतर ढंग से समझ सकें। भूभौतिकीय अनुसंधान पत्र पत्रिका के जर्नल में प्रकाशित किए जाने वाले एक पेपर में अवलोकन का विस्तृत विवरण था। रीडिंग्स की सटीकता को साबित करने के लिए हाइपरियन उपकरण 2015 से 2016 तक तीन अलग अलग ओवरपास पर मीथेन रिसाव का पता लगा सके। अनुसंधान पिछले सर्दियों और एलिसो कैनियन मीथेन रिलीज के साथ लाइन में है। गिस्मग की रिपोर्ट के मुताबिक अलिसो कैनियन में रिसाव ने वातावरण में एक लाख से अधिक टन मीथेन के रिलीज होने का नेतृत्व किया है। वातावरण को नुकसान पहुंचाने में सक्षम मीथेन रिसाव ने वैज्ञानिक समुदाय को चिंतित कर दिया है। यही वजह है कि मीथेन के उत्सर्जन के स्रोतों की बारीकी से निगरानी की जा रही है।
हमारी वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल बटन को प्रेस करें। आपका हमारी ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।